Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the dailycurrentaffairs of first of May 2022। तो गाइस आज है तारीख 1 मई 2022 और है संडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, जैसा कि आज संडे है, संडे में हम लोग कोई भी नया करंट अफेयर डिस्कस नहीं करते हैं। तो क्या करते हैं, संडे में हम लोग वीकली कंपाइलेशन को कवर करते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोगों का ये फेवरेट video है क्योंकि हर संडे में उनके पूरे सप्ताह का रिवीजन हो जाता है। तो मतलब मंडे से लेकर सैटरडे के बीच में जितने भी करंट अफेयर चर्चा में थे, जितने भी आर्टिकल्स का डिस्कशन हम लोगों ने अपने करंट अफेयर के video के अंदर किया है, उन सब का कंपाइलेशन आप लोग को यहाँ पर मिल जाएगा। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आप लोग डायरेक्टली टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हो। जाना टेलीग्राम पर, सर्च बॉक्स में टाइप करना DeepakYadavEducation, आपके सामने यह चैनल ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर पाओगे। लेकिन ध्यान रखना, आपको करंट टाइम पर ये वाला जो पीडीएफ है ये अभी तो नहीं मिल पाएगा। क्यों? क्योंकि आपको याद होगा मैं क्या करता हूँ, हर संडे में पूरे वीकली कंपाइलेशन को तैयार करता हूँ और फिर संडे संडे सारी कंपाइलेशन को तैयार करने के बाद आपको मंथ के एंड में मैं पूरा का पूरा मंथली करंट अफेयर का कंपाइलेशन देता हूँ। ठीक है, तो जैसे कि आज का जो पीडीएफ है प्लस यहाँ पे महीने के जो हमारा मई का महीना है उसमें हमारे जितने भी यहाँ पे करंट अफेयर होंगे उन सबको कंपाइल करके महीने के लास्ट में आपको ये वाला पीडीएफ मिल जाएगा। तो पीडीएफ के लिए परेशान बिल्कुल ना होना, ठीक है। बाकी आप लोगों को पता होगा जो अप्रैल महीने का करंट अफेयर का video है, मतलब अप्रैल के महीने के जितने भी करंट अफेयर हैं, चाहे हमारे जीएस पेपर 1, 2, 3 तीनों के, जैसे हिस्ट्री के टॉपिक्स हो गए अगर कोई करंट अफेयर का टॉपिक था, या फिर इकॉनमी का, ठीक है, साइंस एंड टेक का, वो सारे करंट अफेयर अप्रैल के यहाँ पे कवर करवा दिए गए हैं और ये video कल मैंने अपलोड कर दिया है। ठीक है, तो आप लोग प्लीज़ जाकर इसको देख लेना। लगभग यहाँ पर ये 3 घंटे 40 मिनट का video है, काफ़ी मेहनत से ये video रिकॉर्ड हो पाया है। आप लोग प्लीज़ जाकर इसको एक बार देख सकते हो। डेफिनेटली आपको यहाँ पे बहुत हेल्प मिलेगी, आपके पूरे महीने का करंट अफेयर तैयार हो जाएगा। काफ़ी डिटेल से मैंने एक एक आर्टिकल को कवर किया है। ठीक है, तो इस video को कवर कर लेते हो तो अप्रैल में महीने में आपने अगर कुछ भी नहीं पढ़ा है तो भी सब कुछ यहाँ पे कवर हो जाएगा। ओके, और मैं इसका क्या करूँगा, जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक है, प्लेलिस्ट के नाम से, यानी मंथली करंट अफेयर के कंपाइलेशन के प्लेलिस्ट के नाम से आपको एक लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करोगे वो पूरा का पूरा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, वहाँ से आप लोग इसको वॉच कर सकते हो। देन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने एक आर्टिकल कवर किया था, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर आर्टिकल था कुरिल आइलैंड डिस्प्यूट को लेकर। अब ये कुरिल आइलैंड डिस्प्यूट चर्चा में क्यों था, ये आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल था। रशिया ने इलीगल तरीके से इन आइलैंड को कब्जा रखा है, ऐसा जापान ने स्टेटमेंट दिया था, इसी वजह से आर्टिकल चर्चा में आया। और मैं आपको बता दूं, ये जो कुरिल आइलैंड है बहुत लंबे समय से जापान और रशिया के बीच में विवाद का कारण बने हुए हैं और इस चीज़ को जापान ने अभी रिसेंटली चर्चा में लेकर आया है।
अभी मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ। देखो अभी हमने नाम देखा कुरिल आइलैंड, तो इसको कुरिल आइलैंड कौन बोलता है? तो रशिया तो इसको कुरिल आइलैंड बोलता है, लेकिन जापान इसको नदर्न टेरिटरीज बोलता है। क्लियर हुआ? अब ये जो कुरिल आइलैंड है, इसी प्रकार का विवाद जो है जापान और साउथ कोरिया के बीच में भी होता है। अब चलो हम लोग मैप के थ्रू एक बार देखते हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे ये मैप है, ऊपर आपको रशिया देखने को मिल जाएगा, इधर आपको ये जापान का मैप देखने को मिल जाएगा। रशिया और जापान के बीच में, एक सेकेंड मैं रशिया का मैप थोड़ा सा ड्रॉ कर देता हूँ, ये सब आपको यहाँ पर रशिया देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जापान इधर हो गया, रशिया ऊपर हो गया, इनके बीच में ये आइलैंड है, स्ट्रेट्स आप देख पाओगे, इन्हीं को हम लोग कुरिल आइलैंड बोलते हैं। इन्हीं आइलैंड को लेकर डिस्प्यूट है। जापान बोलता है ये लंबे समय से हमारा आइलैंड है, लेकिन रशिया ने इसको कब्जा रखा है। क्लियर हुआ? और बिल्कुल इसी प्रकार का जो सिमिलर डिस्प्यूट है वो जापान और साउथ कोरिया में देखने को मिलता है, क्योंकि आप जब देखोगे तो जापान के बराबर में ही आपको साउथ कोरिया भी देखने को मिल जाता है। तो जापान साउथ कोरिया के बीच में जो आइलैंड है इसका नाम है दोकदो या फिर टाकेशिमा। तो इस वाले आइलैंड को लेकर विवाद रहता है, साउथ कोरिया बोलता है मेरा है और जापान बोलता है मेरा है। फिलहाल अभी चर्चा में कौन सा है? कुरिल आइलैंड डिस्प्यूट, तो हम लोग कुरिल के बारे में चर्चा करेंगे। क्लियर हुआ? अब एक चीज़ और ध्यान रखना, मैंने अभी आप लोगों को बताया कि ये जो आइलैंड है ये इस प्रकार से जापान और रशिया के बीच में देखने को मिलेगा। अब इसी आइलैंड में यहाँ पे जो नीचे की साइड में आपको छोटे-छोटे रेड कलर के चार आइलैंड्स दिख रहे हैं, एक का नाम है कुनाशिर, then इतुरूप, शिकोतन और इधर हबोमई आइलैंड। इन आइलैंड को लेकर ज़्यादा विवाद रहता है। इस आइलैंड को यहाँ पर जापान बोलता है ये हमारी टेरिटरी है, ठीक है, तो इसको लेकर कुछ ज़्यादा विवाद देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? बाकी मैं आप लोग को बता दूं ये लंबा विवाद है, लगभग आप कह सकते हो बहुत साल हो चुके हैं, सौ साल पुराना विवाद आपको ये देखने को मिल जाएगा। और इस विवाद को देखते हुए काफ़ी सारी ट्रीटी साइन हुई हैं कि भाई अब सुधर जाएगा मामला, अब सुधर जाएगा, लेकिन अभी तक मामला सुधरा नहीं है। इनफैक्ट मैं आप लोग को ट्रीटी के बारे में बताता हूँ। 1855 में ट्रीटी ऑफ शिमोदा हुआ था, ठीक है। अब ये ट्रीटी ऑफ शिमोदा के अंदर क्या हुआ था, जो यहाँ पर सदर्न कुरिल्स थे ये जापान को दे दिए गए और बाकी सारा जो आइलैंड है वो जापान ने, सॉरी रशिया ने अपने पास रखा। इसका मतलब क्या है समझते हैं। देखो यहाँ पर आप लोग को एक मैप दिखाता हूँ मैं, एक सेकंड, एक मैप मैंने लगा रखा है। यहाँ पे ट्रीटी ऑफ शिमोदा में जब हम लोग बात करते हैं, ये ट्रीटी आप लोग देख पाओगे इस प्रकार से हुआ। तो यहाँ पर कुछ आइलैंड्स हैं, यहाँ पर नीचे की साइड में, नीचे की साइड में जो रेड कलर के मैंने भी आप लोग को दिखाए थे ना, यहाँ पर ये जो चार आइलैंड है रेड कलर के ये वाले, तो इन चारों आइलैंड को इस ट्रीटी के तहत जापान को दे दिया गया। जापान ने बोला बाकी सारे जो आइलैंड्स है मैं रख लूंगा, ठीक है। तो इसको लेकर भी यहाँ पर बात बनी नहीं, एक डिस्प्यूट यहाँ पर देखने को मिल गया। उसके बाद ये ट्रीटी भी फेल मार गई। इस ट्रीटी के बाद में एक दूसरी ट्रीटी होती है, वो दूसरी ट्रीटी का नाम है ट्रीटी ऑफ सेंट पीटर्सबर्ग, ठीक है। ये भी साइन की जाती है दोनों के बीच में, ये भी ट्रीटी फेल मार जाती है पूरी तरह से। अभी यहाँ पर मामला सुधरता तो है, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के एंड में रशिया जो है, क्योंकि उस समय रशिया सोवियत यूनियन हुआ करता था, यूएसएसआर हुआ करता था, तो वापस से उसने यहाँ पर उस वाले एरिया को कब्जा लिया था। तो ये एक इशू देखने को मिल जाएगा। मतलब पहले मामला सुधरा था, जब आप लोग ट्रीटी ऑफ सेंट पीटर्सबर्ग को देखोगे तो मामला ही सुधर तो गया था, लेकिन हुआ क्या, वर्ल्ड वॉर टू के एंड के टाइम पर सोवियत यूनियन ने वापस से इस एरिया को कब्जा लिया। फिर उसके बाद वापस से यल्ता एग्रीमेंट होता है 1945 के अंदर, यहाँ पर भी मामला बिल्कुल भी नहीं सुधर पाता है। देन उसके बाद सैन फ्रांसिस्को पीस ट्रीटी होती है। इस ट्रीटी के अंदर यहाँ पर जापान से बोल दिया जाता है कि भाई जापान अपना सारा जो राइट वगैरह है, जितना भी टाइटल वगैरह है, सब यहाँ पे हटा दो। अब बेसिकली यहाँ पर जो कुरिल आइलैंड है ये सोवियत यूनियन को बिलोंग करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जापान से बोला जाता है कि इस आइलैंड को गिव अप कर दो, तो ये ट्रीटी भी यहाँ पर फेल मार जाती है। फिर उसके बाद यहाँ पर 1956 के अंदर एक ट्रीटी होती है जापान सोवियत ज्वाइंट डिक्लेरेशन करके। अब जापान और सोवियत यूनियन के बीच में डिस्कशन होता है, जापान और यूएसएसआर के बीच में। अब यहाँ पे रशिया जो है एक ऑफर देता है, ऑफर ये देता है कि भाई यहाँ पर आप आइलैंड ही तो मांग रहे हो, वो चार आइलैंड आपकी मांग है कि वो चार आइलैंड मुझे दे दो, है ना, जो मैंने अभी आपको दिखाए थे, कौन से वाले, एक सेकंड मैं आपको दिखा देता हूँ वापस से, क्योंकि वापस से देख लेंगे ना तो कोई यहाँ पर दिक्कत क्रिएट नहीं होगी। यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये वाले चार आइलैंड, ठीक है। अब ये वाले चार आइलैंड मांग रहे थे ना, ऐसा रशिया ने बोला चलो ठीक है ले लो, लेकिन चार में से दो आइलैंड हम आपको दे देंगे, ठीक है, दो आइलैंड हमारे पास रहेगा। जापान ने इसको रिजेक्ट कर दिया, बोला नहीं, ठीक है, हम ऐसा मान ही रहे, हमें चाहिए तो हमारा ये पूरी टेरिटरी है, ये हमारी है, ठीक है। अब करंट सिनेरियो क्या है कि आज के टाइम तक ये मुद्दा अभी तक सॉल्व नहीं हो पाया है और इस टेरिटरी के ऊपर रशिया का कंट्रोल देखने को मिलेगा। और इसी वजह से जापान ने स्टेटमेंट दिया कि भाई ये टेरिटरी हमें चाहिए, ये हमारा हिस्सा है, और जापान ने इसको इलीगल तरीके से होल्ड कर रखा है। क्लियर हुआ? आई होप आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझ में आ चुका है। उसके बाद अगला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था नागा सीज फायर को लेकर। देखो रिसेंटली हमने देखा तीन नागा ग्रुप्स हैं नागालैंड के अंदर, तीन अलग अलग नागा ग्रुप्स देखने को मिल जाएंगे। इनके साथ हमने सीज फायर अग्रीमेंट किया था, उस सीज फायर अग्रीमेंट को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। चलो बेसिक मुद्दा समझते हैं। मुद्दा यह है, ये नागालैंड आपको नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में देखने को मिलेगा। ये हमारा महान भारत और इंडिया के मैप में जो ये वाला हिस्सा है, ये नॉर्थ ईस्टर्न वाला पार्ट है, इसको जूम करके यहाँ पे देख सकते हो। इसमें आपको नागालैंड यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब क्या है ना, नागालैंड के अंदर बहुत लंबे समय से विवाद रहा है। विवाद इस चीज़ का रहा है कि यहाँ पे अलग अलग ग्रुप्स खड़े हो गए और उनकी मांग है कि भाई नागालैंड को पूरी तरह से अलग कर दो, ये हिस्सा हमें अलग से दे दो, ठीक है, ये मांग रही है। लेकिन हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे पूरा फोकस करा कि हम लोग इसको पूरे हिस्से को जोड़ के रखें, ठीक है। तो इनके साथ यहाँ पे हम लोग अग्रीमेंट करते रहे और इसी में यहाँ पर एक सीज फायर अग्रीमेंट था कि ये जो भी लोग खड़े हैं डिस्प्यूट कर क्रिएट कर रहे हैं, इन लोगों को यहाँ पे अलग से हिस्सा चाहिए, तो इनके साथ में सीज फायर अग्रीमेंट कर लिया, इनको मनाया गया और साथ ही साथ यहाँ पर अग्रीमेंट ये किया गया, अब कोई भी यहाँ पे गोलियां बाड़ियाँ नहीं चलेंगी, एक समझौता हो गया है, ठीक है, एक विराम लग चुका है और अभी इसी अग्रीमेंट को एक साल के लिए एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। क्लियर हुआ?
अब नागा सीज फायर एग्रीमेंट के बारे में आपको बताऊं तो तीन ग्रुप्स के साथ में एग्रीमेंट किया है। वो तीन ग्रुप्स कौन कौन से हैं? तो एक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा National Socialist Council of Nagaland NK, NSCN NK, फिर उसके बाद दूसरा NSCN R, then उसके बाद NSCN के खांगो करके यहाँ पे आपको तीन ग्रुप्स देखने को मिल जाते हैं। क्लियर हुआ? अगर मैं आप लोगों को नागालैंड का हिस्ट्री दिखाऊं तो यहाँ पे आप हिस्ट्री देखोगे बहुत लंबे समय पहले से विवाद रहा है, ठीक है। लगातार आप देख पाओगे ये ईयर्स हैं, इसको ज़्यादा कवर करने की आवश्यकता नहीं है, बस यहाँ पे इंपॉर्टेंट बातों को कवर कर लेना। जैसे कि 1980 के अंदर क्या हुआ, एक ग्रुप बनता है NSCN करके। NSCN की फुल फॉर्म क्या है? National Socialist Council of Nagalim, ये बनता है। फिर 1988 के अंदर आप देख पाओगे यही ग्रुप दो ग्रुप के अंदर टूट जाता है। इसमें से एक बन जाता है NSCN के ग्रुप में, यहाँ पे ब्रैकेट में के है, और दूसरा बन जाता है NSCN IM करके। ये दो ग्रुप्स बन जाते हैं। मांग यही रहती है कि हम लोग को अलग से नागालैंड चाहिए, लेकिन इसमें से हमने क्या किया, एक ग्रुप के साथ में लगभग IM के साथ में सीज फायर साइन कर लिया। फिर बाद में 2001 में हमने दूसरे वाले ग्रुप के साथ भी सीज फायर साइन कर लिया कि भाई यहाँ पे अब ये जो विराम लग जाएगा, अब ये मुद्दा कोई भी क्रिएट नहीं करेगा और आराम से यहाँ पर पीसफुल यानी शांति से यहाँ पर ये अपने एरिया में रहेंगे। मांग ये थी कि हम लोग को अलग से नागालैंड चाहिए। मैंने अभी भी आप लोगों को एक मैप दिखाया, मैप में आप ये देख पाओगे ये नागालैंड है। नागालैंड के इधर आपको असम देखने को मिलेगा, इधर अरुणाचल प्रदेश, इधर मणिपुर और इधर यहाँ पर एक देश पड़ता है वो है म्यांमार। अब नागालैंड ने मांग ये की, मतलब इन ग्रुप्स ने मांग ये की कि हम लोगों को नागालैंड नहीं, हम लोग को नागालिम चाहिए, ठीक है। नागालिम के नाम से ग्रेटर नागालिम चाहिए। ग्रेटर नागालिम कैसे देखने को मिलेगा? तो कुछ हिस्सा इसमें यहाँ पर लिया असम का, फिर कुछ हिस्सा यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश का, फिर कुछ हिस्सा ये म्यांमार का भी मांग रहे हैं कि हम लोग को म्यांमार का भी कुछ हिस्सा चाहिए। आप लोग देख पाओगे ये अगर मैं मैप ड्रॉ करूँ तो इस प्रकार से मणिपुर, असम, अरुणाचल प्रदेश, म्यांमार, तो इस प्रकार से इस एरिया की यहाँ पे मांग की गई कि हम लोग को एक ग्रेटर नागालिम बनाना है, ठीक है। तो ये डिस्प्यूट यहाँ पे नागालैंड के अंदर रहा है। क्लियर हुआ? तो ये आप देख पाओगे 1826, 18, 1918, 46 से लगातार विवाद रहा, लेकिन बाद में हम लोगों ने यहाँ पर एग्रीमेंट करके सबको साथ में एक इकट्ठा बांध के रख रखा है। अगर एक बात और मैं आपको बताऊं कि पूरे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के अंदर इस प्रकार के बहुत सारे विवाद देखने को मिले हैं। बहुत सारे विवाद का मतलब क्या हुआ, तो यहाँ पे आप देखो, देखो यहाँ पे क्या हुआ, एक कार्बी एंगलोंग, जैसे हमने नागालैंड के साथ में अग्रीमेंट किया है ना, उसी प्रकार से कार्बी एंगलोंग अग्रीमेंट भी हुआ है। ये 2021 के अंदर हुआ है। ये एक ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट है। ट्राइपार्टाइट मतलब तीन लोगों के बीच में हुआ है। एक तरफ यहाँ पे असम की सरकार हो गई है ना, और एक तरफ हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट हो गया, और एक तरफ यहाँ पर जो ग्रुप्स हैं, जो पांच ग्रुप्स हैं जो कि अलग से एरिया की मांग कर रहे हैं, कार्बी एरिया की, वो ग्रुप हो गया। तो यहाँ पे कार्बी वाला रीजन कौन सा है, तो असम का मैप हुआ। यहाँ पर आप देख पाओगे ये कार्बी वाला रीजन, ये दो वाले पीले पीले वाले रीजन जो है कार्बी वाले रीजन देखने को मिल जाएंगे, कार्बी एंगलोंग, ठीक है, ये दोनों रीजन, ठीक है। अब क्या हुआ, इन दोनों को भी अलग से करने की मांग करी गई थी कि हम लोगों को भी यहाँ पर बिल्कुल इंडिपेंडेंसी चाहिए, तो इसके बेसिस पर भी यहाँ पे अग्रीमेंट हुआ, इनको मनाया गया। उसके बाद इसी प्रकार से एक और अग्रीमेंट किया गया था, ब्रू अकॉर्ड 2020। यहाँ पे क्या हुआ, जो ब्रू जनजातियां, ब्रू ट्राइब्स है, उनको लेकर डिस्प्यूट क्रिएट हुआ। यहाँ पे क्या हो रहा था, जो ब्रू ट्राइब्स है वो काफ़ी परेशान हुए, तो इन ब्रू ट्राइब्स को हमने क्या किया, यहाँ से म्यांमार से और बहुत सारे ट्राइब्स वगैरह आ गए थे यहाँ पे।
हमने सेटल किया प्रॉपरली त्रिपुरा के अंदर। त्रिपुरा के अंदर रेफ्यूजी कैंप बना के इनको सेटल किया गया, तो एक ब्रू अकॉर्ड किया गया था त्रिपुरा के साथ में। उसके बाद यहाँ पर एक और विवाद उठ चुका था बोडोलैंड करके। बोडोलैंड कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है असम के अंदर, ये वाला जो शुरू के ऊपर के चार रीजन देखने को मिलेंगे ये बोडोलैंड वाला एरिया है, तो इसको अलग करने की मांग की गई थी। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पे हमने इनके साथ भी एक, एक अकॉर्ड कर लिया था, Bodoland sorry Bodo peace accord 2020 हुआ था, जहाँ पे इनके साथ में एक शांति वार्ता की गई। और नागालैंड के साथ में क्या हुआ ये मैंने आपको बता ही दिया है। तो इस प्रकार के बहुत सारे डिस्प्यूट यहाँ पे रहे हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, हमने यहाँ पर इनको आपस में मिला के रखा है, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट रहे हैं। सबसे बड़ा कॉन्फ्लिक्ट एथनिक कॉन्फ्लिक्ट है। एथनिक कॉन्फ्लिक्ट मैंने आपको बताया, जैसे कि बहुत सारे जो ट्राइब्स हैं, जैसे बांग्लादेश से जब बांग्लादेश की वॉर हुई थी 1971 की, तो उस समय बहुत सारे जो ट्राइब्स हैं वो निकल कर आए इंडिया के अंदर में, त्रिपुरा में एंटर कर गए, बहुत सारे स्टेट्स में एंटर कर गए। तो हमारी जो खुद की लोकल ट्राइबल पीपल है वो काफ़ी सफ़र कर रही थी, उनकी पॉपुलेशन को सफ़र करना पड़ा, ठीक है। तो इसकी वजह से काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुए, उसको हम लोग एथनिक कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे और भी बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट हैं, छोटे छोटे और कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिले, टेररिज्म के कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल गए, माइग्रेंट्स का इशू देखने को मिला, ठीक है, क्रिमिनल्स के इशूज़ यहाँ पर देखने को मिल रहे थे। इनफैक्ट यहाँ पे असम का क्या इशू था मैंने आपको बता ही दिया है। असम के अंदर भी बहुत सारे जो माइग्रेंट्स पीपल हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। इलीगल तरीके से जो बांग्लादेशी माइग्रेंट है वो आज के टाइम पर असम के अंदर हैं। और इसी चक्कर में रिसेंटली सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लेकर आया गया था 2019 में। उसके बाद national register of citizen NRC को लेकर आया गया, इसको लेकर काफ़ी विवाद क्रिएट हुआ था, है ना। तो ये सारे विवाद नॉर्थ ईस्ट इंडिया में देखने को मिलते हैं। तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के हालात के बारे में यहाँ पे चर्चा की गई थी। I hope आप लोग यहाँ पर इसको समझ गए होंगे। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था सीवीड फार्मिंग के बारे में। अब इस आर्टिकल को पीआईबी ने कवर किया था। देखो सारे सोर्सेस आपको दिखते रहेंगे, ऐसा नहीं है कि आप लोग कहाँ से पढ़ रहे हो आर्टिकल, ऐसा कुछ भी नहीं है। सारे ऑथेंटिक सोर्स हैं, जैसे PIB, Indian Express, the Hindu, उसके बाद हमारा डाउन टू अर्थ हो गया, उसके बाद और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो हमारे सोर्सेस हैं वहीं से इन आर्टिकल्स को लिया गया है। तो चर्चा यह है कि ministry of fisheries animal husbandry और डेयरिंग ने यहाँ पे डिसाइड किया कि हम लोग एक सीवीड पार्क बनाएंगे तमिलनाडु के अंदर, ताकि हम लोग मछुआरे की जो जीवन है, उनकी जो इनकम है, उसको हम लोग थोड़ा सा और इम्प्रूव कर सकें। नाउ ये सीवीड होता क्या है? देखो सीवीड यहाँ पर एक marine non flowering marine algae देखने को मिलेगा। मतलब, मतलब यह है कि आपको कुछ इस प्रकार से समुद्र के अंदर ये सीवीड देखने को मिल जाती है, ठीक है, ये आप लोग देख पा रहे होंगे। अब ये असल में पिक्चर है सीवीड का, ठीक है, जैसी काई होती है ना उसी प्रकार से यहाँ पर ये आपको देखने को मिल जाएगी। इसकी कोई जड़ वगैरह नहीं है, इसकी फार्मिंग होती है समुद्र के अंदर में, ठीक है, जैसा आप लोग यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे। अब इसके बहुत अच्छे यूज़ भी हैं, इसके अंदर बहुत सारा न्यूट्रिशन पाया जाता है, विटामिन, मिनरल, फाइबर, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। प्लस मेडिसिनल पर्पज़ के तौर पर यूज़ किया जाता है, मतलब कि मेडिसिन का काम करता है। बहुत सारी बीमारियां, एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह काम करता है, सूजन को कम करने का, माइक्रोब्स को कम करने का। इनफैक्ट यहाँ पे ये भी बोला जाता है जो कैंसर है, कैंसर फाइटिंग एजेंट है, उसकी तरह काम करता है, कैंसर से लड़ने में मदद करता है।
ठीक है, इकोनॉमिक, इकोनॉमिकली यहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्गर ये देखने को मिल जाएगा। सीवीड ने काफ़ी इकोनॉमिक ग्रोथ करी है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर इसका मार्केट है। इनफैक्ट आज के टाइम पर जो टूथपेस्ट होते हैं उसके अंदर इस्तेमाल होता है, जो हमारे कॉस्मेटिक्स सामान होता है, स्किन प्रोडक्ट्स होते हैं उसके अंदर इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो इसकी अपने आप में एक बहुत बड़ी मार्केट है। बस क्या है, हम लोग इस मार्केट को कैप्चर नहीं कर पाए, तो इस मार्केट को कैप्चर करने की आवश्यकता है, ध्यान रखना है इसके बारे में। साथ ही साथ जो यहाँ पर सीवीड है ना, सीवीड एक अच्छा काम भी करता है। सीवीड इस वाली गंदी काई को खत्म कर देता है। ठीक है, जो एक्सेस न्यूट्रिशन होता है, देखो होता क्या है, काई कैसे जम रही है, मतलब बाहर से कूड़ा करकट यहाँ पर पॉल्यूशन आ रहा है और एक्सेस न्यूट्रिशन की वजह से काई जम रही है, जिसकी वजह से जानवर तक मर जाते हैं। तो सीवीड यहाँ पर उस एक्सेस न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब कर लेता है, वो भी काम करता है। प्लस समुद्र के अंदर में ऑक्सीजन सप्लाई करता है, न्यूट्रिएंट सप्लाई करता है, तो समुद्र के अंदर जो जीव जंतु हैं उनको भी हेल्प करता है, उनके जीवन के लिए भी काफ़ी हद तक आवश्यकता है। तो सीवीड कितना इंपॉर्टेंट है समझ में आया। अब सीवीड की जो फार्मिंग होती है, ये भी एक प्रैक्टिस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। एक मतलब नेचुरली हम लोग यहाँ पर समुद्र के अंदर में फार्मिंग करते हैं, तो इसी फार्मिंग को अभी और बढ़ावा देने के बारे में तमिलनाडु के अंदर फोकस किया जा रहा है, क्योंकि इसका इंपॉर्टेंस ये है ना कि सीवीड की वजह से हम लोग क्या कर सकते हैं, बहुत सारा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन कर सकते हैं। लगभग 50 मिलियन लोगों को यहाँ पर नौकरियाँ मिल सकती हैं, एक नई इंडस्ट्री सेटअप हो सकती है, हमारी जीडीपी के अंदर एक बहुत बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन हो सकता है, हम अपने समुद्र की प्रोडक्शन को लेकर काम कर सकते हैं। क्लियर हुआ। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में चर्चा की गई है बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी के बारे में। इशू क्या है, देखो नीति आयोग ने रिसेंटली क्या किया है, एक ड्राफ्ट रिलीज किया है। इन्होंने यहाँ पे बताया कि हम लोग भैया बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी को लेकर आ रहे हैं, जो कि बहुत ज़बरदस्त होगी, मतलब मज़ा आ जाएगा सुनकर, आप लोग इसको पढ़ेंगे तो। ये आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल है, ठीक है, बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी के बारे में पूरा आर्टिकल मैंने लगा दिया है। तो बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी में होगा क्या, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है हमारे यानी कि ईवी, इसको रिचार्ज करने का जो झंझट है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। बैटरी को हम लोग अदला बदली करके अपना काम कर सकते हैं, बैटरी को चेंज कर सकते हैं। मुद्दा क्या है इसको समझते हैं। देखो करंट टाइम पे जो हमारे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं वो बैटरी पर चल रहे हैं और वो जो बैटरी है ना वो फिक्स्ड बैटरी हम लोग को देखने को मिल जाती है। अब क्या करना है भाई, आपकी बैटरी डाउन हुई, आपकी नहीं आपके गाड़ी की बैटरी डाउन हुई तो क्या हो गया, आप ले गए चार्जिंग स्टेशन पे खड़ा किया, उसको चार्ज करने में लगा दिया। अब वो काफ़ी हद तक वहाँ पे टाइम लग रहा है, उसके बाद वो चार्ज हो गया, उसके बाद आप लेकर जाओगे अपनी गाड़ी को, ये होता है। लेकिन अगर इसकी जगह हम लोग एक नया कॉन्सेप्ट ले आए कि भाई आपने क्या हुआ, बैटरी खत्म हुई आपकी गाड़ी की, बैटरी निकाली दी और दूसरी बैटरी ली, चार्ज वाली डाली और निकल लिए, टाइम बच गया, इतनी ज़्यादा दिक्कत ही नहीं हुई, है ना। तो यही है बैटरी स्वैपिंग कि हम लोग बैटरी को एक्सचेंज कर लेंगे। अब कैसे करेंगे, आगे वाले पिक्चर देखो, ये विदेशों में चल रहा है, दूसरे कंट्रीज में आप देख पाओगे कॉन्सेप्ट अप्लाई हो चुका है। यहाँ पे इस प्रकार से बैटरी से स्टेशन लगा दिए गए। ये मशीन है, इस मशीन के अंदर जो ये ग्रीन कलर का हैंडल आपको दिख रहा है, ये सारी छोटी-छोटी बैटरीज हैं। ये बैटरी इस इलेक्ट्रिक व्हीकल के अंदर लगती है। हालांकि यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल की मैन्युफैक्चरिंग भी एक ही प्रकार से होगी कि भाई सभी व्हीकल के अंदर एक साइज़ की बैटरी लग जाए, है ना। तो क्या होगा, अब मान लो इनकी स्कूटी की बैटरी डाउन हुई, अब ये आई और उसके बाद यहाँ पर इन्होंने बैटरी अपने स्कूटी से निकाली, अंदर डाल दी और अंदर डाल दी, जैसे इसको बैटरी को अंदर डाला, ये बैटरी यहाँ पर इस स्क्रीन पर शो हो जाएगी और ये स्क्रीन इसको मैच करने के बाद में इसको चार्जिंग पर लगा देगा, तो ये बैटरी चार्ज होने लगेगी। और दूसरा, जैसी ये बैटरी चार्ज होने लगेगी दूसरी चार्ज वाली बैटरी निकल जाएगी इसमें से बाहर और वो आप लोग अपनी गाड़ी के अंदर लगाओगे और अपने स्कूटी को लेकर निकल जाओगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे काम होगा। बैटरी को निकाले हुए इसमें लगा दिया, हमें चार्ज बैटरी मिल जाएगी, हम लोग चार्ज वाली को लगा देंगे, उसके बाद यहाँ पे हमारी स्कूटी वर्क करना चालू हो जाएगी। तो ये बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी है। क्लियर हुआ? इसका मेजर ऑब्जेक्टिव आपको देखने को मिल जाएगा। भाई टेक्निकल सपोर्ट इतना है ही नहीं, बहुत, बहुत आराम से कस्टमर फ्रेंडली है, आराम से कोई भी कर पाएगा। इनफैक्ट यहाँ पे मेरे पास video था, था लेकिन video मैं यूज़ करूँगा तो कहीं कहीं कॉपीराइट इशू ना आ जाए, ठीक है। इसी चक्कर मैंने video यूज़ नहीं किया है। आप देख पाओगे बहुत आराम से यहाँ पे काम हो जाता है। बैटरी निकाला और दूसरी बैटरी डाली और उसके बाद यहाँ पर ये काम कर दिया गया। तो कस्टमर फ्रेंडली है, प्लस यहाँ पर एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर देखने को मिलेगा, मतलब कि हर एक बैटरी के ऊपर जिस भी मैन्युफैक्चर ने वो बैटरी बनाई है उसके ऊपर एक यूनिक नंबर लिखा हुआ होगा ताकि उस बैटरी को मॉनिटर किया जा सके। अब एक इंपॉर्टेंट बात, इस पूरे बैटरी स्वैपिंग वाले सिस्टम को कौन मैनेज कर रहा है, तो उसकी नोडल एजेंसी है बी, बी मतलब ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, ठीक है। तो प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है। बाकी अब आवश्यकता क्या पड़ गई इसकी, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लाने की आवश्यकता यहाँ पर यह है क्योंकि आज के टाइम पर फिक्स बैटरीज वाले इलेक्ट्रिक व्हीकल आ रहे हैं, तो इसी वजह से हम लोग को बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी लानी होगी। क्लियर हुआ? बाकी आज के टाइम पर बहुत सारे और भी इश्यूज हैं, जगह का इशू है, लोग घर में यहाँ पर चार्जिंग नहीं कर पाते, तो ये भी एक इशू निकल कर आता है, तो अब आराम से यहाँ पे अपना काम कर पाएंगे। इसी चीज़ को देखते हुए बजट 2022-23 के अंदर अनाउंसमेंट कर दिया, हम बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी को लेकर आएंगे। इसका इंपॉर्टेंस यहाँ पर यह भी है कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल बिकने चालू हो जाएंगे, ज़्यादा बिकेंगे पोल्यूशन कम होगा, क्योंकि आज के टाइम पर हमारे जो पेट्रोल वाले डीजल वाले व्हीकल चल रहे हैं जिसमें से डीजल जलता है, पेट्रोल जलता है और उससे पोल्यूशन काफ़ी होता है। बट अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल में हमारा क्या होगा, काफ़ी फ़ायदा होगा। टारगेट है कि 2070 तक हम लोग क्या कर सकें, अपना जो भी है नेट ज़ीरो उसको अचीव कर सकें। इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट के अंदर पोटेंशियल बहुत बड़ा है, ठीक है। इनफैक्ट बोला यह जाता है 2021 के अंदर इस मार्केट के अंदर लगभग यहाँ पे जो पोटेंशियल है वो 1434 बिलियन डॉलर्स का है, बट 2027 तक यही जो अमाउंट है वो लगभग पंद्रह हज़ार तीन सौ संतानवे डॉलर्स का हो सकता है। इनफैक्ट मतलब इतने बिलियन डॉलर्स का। तो मार्केट बहुत तगड़ा है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का। बाकी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इंडिया के अंदर आज के टाइम पर मैंने आपको बता दिया, देखो चैलेंजेस बस खाली यही है। सबसे बड़ा चैलेंज यहाँ पर यह है कि हम लोग बैटरी प्रोडक्शन में ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, तो बैटरी प्रोडक्शन में हमें अच्छा होना पड़ेगा। क्लियर हुआ? चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में फ़ोन टैपिंग लॉस के बारे में चर्चा की गई है। एक लेडी आईपीएस ऑफिसर है जिनका पिक्चर आप लोग देख पा रहे होंगे बराबर में। तो ये अभी यहाँ पर एक एफआईआर से जूझ रही हैं, ठीक है, एफआईआर से निपट रही हैं। इनके इनके अगेंस्ट में एक एफआईआर दर्ज करवा दी है राज्यसभा के एमपी ने।
और राज्यसभा के एमपी ने इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने इलीगल तरीके से उस एमपी की जो भी फ़ोन है उसको टैप कराए, ठीक है, फ़ोन टैपिंग करी है, तो ये यहाँ पर इल्ज़ाम इनके ऊपर लगाए। तो Indian Express ने एक्सप्लेन सेक्शन पर डिटेल से बताया कि भाई कौन-कौन आपके फ़ोन को टैप कर सकता है। आप देख पाओगे पूरा आर्टिकल लगा दिया गया यहाँ पर, ठीक है। तो फ़ोन टैप कैसे किया जाता है भारत के अंदर? देखो कंप्यूटर के माध्यम से सारी चीज़ें होती हैं। आपकी कॉल वगैरह हो रही है वो कंप्यूटर के माध्यम से हो रही है, आपकी कॉल एक सर्विस प्रोवाइडर है वो आपको सर्विस दे रहा है, ठीक है, तभी आप लोग यहाँ पे कॉल वगैरह कर पा रहे हो। तो वो जो सर्विस प्रोवाइडर है उसके पास सारी पावर्स हैं, वो यहाँ पे कॉल को रिकॉर्ड कर सकता है। अगर उसको यहाँ पे कोई बोलता है हमारी अथॉरिटी जो कि फ़ोन को टैप कर सकता है, अगर वो यहाँ पर इससे बोलती है भाई इसके फ़ोन को टैप करना है, हमें रिकॉर्डिंग चाहिए, तो यहाँ पर ये काम किया जा सकता है। तो कंप्यूटर के माध्यम से ये सारा काम होता है, पहली चीज़। दूसरा क्वेश्चन आता है भाई ये जो फ़ोन्स हैं इनको कौन टैप कर सकता है, ध्यान रखना। तो फ़ोन टैप कर सकता है हमारी जो स्टेट पुलिस है, स्टेट पुलिस के पास पावर है। स्टेट पुलिस के साथ साथ यहाँ पे कुछ एजेंसीज है, intelligence bureau, then CBI, then enforcement directorate, उसके बाद यहाँ पर एनसीबी हो गया, central board of direct taxes हो गया, directorate of revenue intelligence, then national investigation agency, raw, directorate of signal intelligence, Delhi police commissioner. तो ये सारी बॉडीज़ हैं जो कि फ़ोन टैप कर सकती हैं। इनके अलावा अगर कोई दूसरी एजेंसी फ़ोन टैप करती है तो वो इलीगल होगा और उस व्यक्ति या उस एजेंसी के खिलाफ में यहाँ पर कार्रवाई हो सकती है। क्लियर हुआ। अब फ़ोन टैपिंग कौन से लॉ के अंदर लिखी गई है? तो फ़ोन टैपिंग गवर्न की जाती है द इंडियन टेलीग्राफ एक्ट 1885 के थ्रू, तो आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है भाई किसके पास पावर है, मैंने आपको बता दिया कौन टैपिंग कर सकता है। बट अगर हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट के केस में देखें, ये ऑर्डर कौन इशू करता है, तो ये ऑर्डर आता है secretary to the government of India, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में ये ऑर्डर देते हैं। और स्टेट गवर्नमेंट के केस में यहाँ पर secretary to the state government in charge of home department से यहाँ पर ऑर्डर आता है, उसके बाद यहाँ पर फ़ोन टैपिंग की जा सकती है। इमरजेंसी सिचुएशन में यहाँ पर और भी लोअर रैंक के जो ऑफिसर्स हैं उनसे यहाँ पर परमिशन लेने के बाद फ़ोन टैपिंग की जा सकती है। और अगर यहाँ पे आप कह सकते हो कोई गलत होता है, यहाँ पे आप कह सकते हो मिसयूज़ के ऊपर पूरी तरह से ध्यान दिया जाता है। अगर मिसयूज़ होता है उसका तो डेफिनेटली यहाँ पर स्टेप्स उठाए जाते हैं, तो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रख सकते हो। बाकी मैंने आपको बता दिया फ़ोन टैपिंग क्या होती है। फिर उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था I triple C के बारे में, integrated command and control centre के बारे में। तो अभी क्या हुआ है, ministry of housing and urban affair ने अनाउंसमेंट किया है कि लगभग 100 स्मार्ट सिटी के ऊपर हम लोग ये सेंटर बनाने वाले हैं। जो अभी आप लोग ये देख रहे हो ना, ये भोपाल का सेंटर है, integrated control and command centre, जो कि जो स्मार्ट शहर होते हैं उनको अच्छे से उनके ऊपर निगरानी रखने के लिए ये यहाँ पर I triple C इसको बनाया जाता है, ठीक है। ये आप देख पाओगे अगेन Indian Express का एक्सप्लेन सेक्शन पर आर्टिकल आया है। I triple C क्या होता है? Integrated command and control centre. ये बेसिकली क्या करते हैं, जो भी हमारा शहर है उसको प्रॉपर मैनेज करते हैं। कोई डिजास्टर आया वहाँ पे तो उसको मैनेज किया जाता है, प्लस पूरे शहर के ऊपर अच्छे से निगरानी रखी जाती है। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन यहाँ पर मेंटेनेंस के ऊपर ध्यान रखा जाता है। कोई इमरजेंसी पड़ती है तो उसके इमरजेंसी का रिस्पॉन्स दिया जाता है। कोई क्राइम वगैरह होता है उसको ट्रैक करने में मदद करता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर integrated control and command centre के अंदर होती हैं। तो ये सब स्मार्ट शहर के अंदर हम लोग लगा रहे हैं। स्मार्ट सिटी क्या है तो आपको पता होगा, हमारे केंद्र सरकार के थ्रू चलाई जाने वाली स्कीम है।
जिसको लॉन्च किया गया था जून 2015 में। लगभग हम लोग 100 शहरों को प्रॉपरली ट्रांस वो यहाँ पे 100 शहरों को प्रॉपरली ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं और यहाँ पे हमारा मिशन यह है कि जो भी यहाँ पे पॉपुलेशन है उनकी जो भी आकांक्षा है वो पूरी फुलफिल हो पाए, एक प्रॉपरली डेवलपमेंट यहाँ पर हो पाए, ठीक है। उसके बाद अगले आर्टिकल में अर्थ डे के बारे में डिस्कशन किया गया था। तो 22 अप्रैल 2022 को फिफ्टी सेकेंड एनिवर्सरी हम लोगों ने अर्थ डे की सेलिब्रेट करी है और अर्थ डे 2022 का थीम है invest in our planet. Clear हुआ। अब बात करते हैं, देखो ये Indian Express का आर्टिकल है। अर्थ डे जो है दुनिया भर में एक तरीके से जाना जाता है प्रॉपरली, क्योंकि हम लोग देखो आज के टाइम पर अपने एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, इसी वजह से हम लोग अर्थ डे को सेलिब्रेट भी करते हैं। बट यहाँ पे जो मुद्दा था मैंने इस आर्टिकल को इसलिए कवर किया था क्योंकि यहाँ पे मैंने अर्थ आवर के बारे में आपको बताया था। अर्थ आवर क्या है? तो अर्थ आवर बेसिकली यहाँ पर एक इनिशिएटिव है जो कि world wild life fund for nature के थ्रू चलाया जाता है, जिसकी शुरुआत 2007 में की गई थी। ये हर साल आता है, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पे मार्च के लास्ट सैटरडे में हर साल अर्थ आवर हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। अर्थ आवर में क्या होता है, लगभग 180 देशों के अंदर रात में साढ़े आठ से साढ़े नौ के बीच में एक घंटे के लिए लाइट्स को स्विच ऑफ कर दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग लाइट्स को स्विच ऑफ करते हैं ताकि हम लोग अवेयरनेस फैला सके कि भाई आज के टाइम पर एनवायरमेंटल को प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, क्लाइमेट चेंज को यहाँ पे रोकने की आवश्यकता है। इसी चीज़ को देखते हुए 2014 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था अर्थ आवर को लेकर। ये बेसिकली पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है, दूसरा स्टेटमेंट और तीसरा स्टेटमेंट, और आपसे पूछा गया कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है ये एक इनिशिएटिव है यूनेप और यूनेस्को का, तो ये तो गलत है क्योंकि अभी हमने पढ़ा ये इनिशिएटिव है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का। दूसरा यहाँ पे स्टेटमेंट बोलता है ये एक मूवमेंट है जहाँ पे एक घंटे के लिए लाइट्स को ऑफ किया जाता है, बिल्कुल करेक्ट है, अभी हमने पढ़ा। तीसरा स्टेटमेंट ये एक मूवमेंट है जहाँ पे अवेयरनेस फैलाते हैं क्लाइमेट चेंज और प्लानट को बचाने के लिए, तो ये भी करेक्ट है, अभी हमने पढ़ा है। तो सेकेंड और थर्ड करेक्ट है, तो that is why यहाँ पर C is the correct answer. उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था नीति आयोग को अभी इसका एक नया वाइस चेयरमैन मिले हैं। तो नए वाइस चेयरमैन जो हैं वो यहाँ पर आप देख पाओगे, इनका नाम है सुमन के बैरी, जिनका पिक्चर आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो नीति आयोग क्या है मैंने इसको डिटेल से बताया था। नीति आयोग यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बॉडी आपको देखने को मिल जाएगी हमारे सरकार की, जिसको बनाया गया था 2015 में एनडीए गवर्नमेंट के थ्रू, और प्लानिंग कमीशन को हटाकर नीति आयोग आया था, ये तो आपको पता होगा। नीति आयोग के बारे में बात करें तो इसकी फुल फॉर्म है national institution for transforming India आयोग। इसको बनाया गया था फर्स्ट जनवरी 2015 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पॉलिसी के थ्रू। उसका इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में देखने को मिल जाएगा। इसको एस्टेब्लिश किया गया था हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के थ्रू। उसके बाद यहाँ पर प्लानिंग कमीशन को डिसॉल्व करने के बाद नीति आयोग को बनाया था। नीति आयोग का मेजर मकसद यहाँ पर क्या है कि भाई पार्टिसिपेशन करना, साथ ही साथ हम लोगों को एक तरीके से जो स्टेट गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट को काफ़ी सारे सुझाव देना, ठीक है, उसके ऊपर काम करता है। प्लस चेयरपर्सन कौन होता है नीति आयोग का, तो चेयरपर्सन होते हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, तो आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना, ठीक है। तो पीएम यहाँ पर चेयरपर्सन है नीति आयोग के। क्लियर हुआ। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था असम और अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर डिस्प्यूट के बारे में, ठीक है। अभी मैंने आपको नॉर्थ ईस्टर्न एरिया के अंदर जो भी विवाद है उसके बारे में बताया।
अब असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट के बारे में बताता हूँ। देखो अभी हमने क्या पढ़ा था कि बहुत सारे एरिया हैं यहाँ पे, बोडोलैंड हो गया, ये ब्रू जो ट्राइब्स है उनको लेकर विवाद यहाँ पर देखने को मिलेगा, नागालैंड को लेकर विवाद देखने को मिलेगा, ठीक है, अलग अलग जगह की मांग करते हैं। बट अब जो हम बात करने वाले हैं कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के अंदर बॉर्डर के बीच में विवाद है। असम के साथ ना सारे स्टेट्स के साथ में बॉर्डर को लेकर विवाद है, जैसे असम अरुणाचल प्रदेश के बीच में बॉर्डर को लेकर विवाद है, असम नागालैंड के बीच में, असम मणिपुर के बीच में, असम मेघालय के बीच में बॉर्डर को लेकर सभी जगह पर विवाद है। ऐसा क्यों? क्योंकि पहले असम ये पूरा का पूरा एरिया हुआ करता था, ये जो बाद में स्टेट्स निकले हैं ये सब असम में से ही निकल कर आए हैं, ध्यान रखना। अब असम और अरुणाचल प्रदेश के बाउंड्री डिस्प्यूट के बारे में बात करें तो ये दोनों बाउंड्री शेयर करते हैं 804.10 किलोमीटर्स की। यहाँ पे बोला गया, देखो अरुणाचल प्रदेश को क्रिएट किया गया था 1987 में और अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर इसी के बेसिस पर कुछ लैंड को बीच में क्लेम करता है, वो हमारा हिस्सा है, और असम बोलता है वो हमारा हिस्सा है। उसी प्रकार से असम और नागालैंड के बीच में बॉर्डर को लेकर विवाद है, ठीक है। मेरापनी वाला जो एरिया है उसको लेकर विवाद आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे हम लोग यहाँ पर असम और नागालैंड को इधर देख सकते हैं, यहाँ पर मेरापनी वाला एरिया को लेकर एक विवाद देखने को मिल जाता है। उसी प्रकार से असम और मेघालय के बीच में बारह जगह को लेकर विवाद है, जिसमें से रिसेंटली छः जगह पर इस मुद्दे को सॉल्व किया गया है। हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में भी इसी प्रकार से विवाद रहता है। अब हम लोग नॉर्थ ईस्ट से बाहर निकल के आ चुके हैं। हरियाणा और हिमाचल प्रदेश में मतलब यहाँ पे हरियाणा है और ऊपर हिमाचल प्रदेश, इन दोनों के बीच का बॉर्डर है। इस बॉर्डर में यहाँ पर एक जगह को लेकर विवाद रहता है। उसी प्रकार से लद्दाख और हिमाचल प्रदेश में भी सारचू वाले एरिया को लेकर विवाद रहता है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे ऊपर लद्दाख, नीचे हिमाचल प्रदेश, ये वाला जो एरिया है ये बॉर्डर पर इसको लेकर विवाद रहता है। ये लद्दाख बोलता है मेरा है और यहाँ पर जो हिमाचल प्रदेश है वो बोलता है मेरा है। फिर लास्ट में हमारे देश का सबसे बड़ा बॉर्डर डिस्प्यूट वो है महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच का। तो महाराष्ट्र और कर्नाटका में ऊपर महाराष्ट्र है, नीचे कर्नाटका, इनके बीच में यहाँ पर ये जो रीजन है ये बेलागावी वाला रीजन है, इसको बेलागांव भी बोलते हैं। यहाँ पर विवाद रहता है। महाराष्ट्र बोलता है ये हिस्सा हमें मिलना चाहिए, हमारा पार्ट है, लेकिन अभी करंट टाइम पे ये हिस्सा कर्नाटका है और कर्नाटका का ये हिस्सा जो है ये कर्नाटका इसको छोड़ना नहीं चाहता है, तो इसको लेकर विवाद देखने को मिलता है। क्लियर हुआ? उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था रेप लॉस के बारे में, ठीक है। देखो हमारे जो जस्टिस बी एन श्री कृष्णा जी हैं, इनके थ्रू एक स्टेटमेंट दिया, इन्होंने बोला भाई आज के टाइम पर भारत के अंदर रेप लॉज का एक दुरुपयोग हो रहा है, गलत इस्तेमाल हो रहा है, मिसयूज हो रहा है। इन्होंने ये बोला, आप देख पाओगे द हिंदू का आर्टिकल है। तो क्या क्या रेप लॉज देखने को मिलते हैं वो सारी बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखो पहली चीज़, इंडिया के अंदर वेमेन को प्रोटेक्शन देने के लिए, उस प्रोटेक्शन को देने के लिए अलग अलग कानून देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला जैसे protection of women from domestic violence, तो घरेलू हिंसा से बचाने के लिए ये वाला कानून है। डाउरी प्रोहिबिशन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, दहेज वाला, दहेज से बचाने के लिए। उसके बाद indecent representation of women prohibition act, then sexual harassment को लेकर है, और फिर उसका चाइल्ड मैरिज को रोकने को लेकर है। तो ये सारे वीमेन को प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पर एक्ट को बनाया गया है। लेकिन आज के टाइम पर बात करें तो इसी जो रेप वाले कानून है, इस रेप को लेकर एक मिसयूज, एक दुरुपयोग देखने को मिलता है। दुरुपयोग क्या है?
देखो यहाँ पे बोला यह जाता है कि सबसे पहली बात यहाँ पे हमने बहुत सारे केसेस ऐसे देखे हैं जहाँ पर महिला के थ्रू गलत एक्विजिशन, गलत लांछन लगाए गए हैं इंसान के ऊपर, लड़के के ऊपर, ठीक है, इस फॉल्स रेप के। दूसरा इशू हम लोगों ने यहाँ पर ये देखा है कि भाई पहले देखो, पहले ही सब रिलेशनशिप में थे, पहले मुद्दा चल रहा था, लेकिन जब यहाँ पर लंबे समय तक रिलेशनशिप में रहे, फिर बाद में यहाँ पर एक कोई डिसएग्रीमेंट हुआ जिसके बेसिस पर यहाँ पर क्या होता है, एक असहमति हो जाती है और महिला यहाँ पर बलात्कार का जो इल्ज़ाम है वो लगा देती है। उसके बाद यहाँ पे टूल टू प्रिजर्व ऑनर, इसके अंदर क्या होता है, देखो यहाँ पे बोला गया भाई सीक्रेटली सारी चीज़ चल रही थी, ठीक है, दोनों यहाँ पे लड़के लड़की के बीच में, बट क्या हुआ जैसी वो पब्लिक में आती है तो वहीं पे वो लड़की जो है एक रेप का केस लगा देती है उसके ऊपर। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये बताया गया एक गलत मिसयूज़ हो रहा है और लगातार दुरुपयोग हो रहा है रेप लॉस का, ऐसा यहाँ पर हमारे जस्टिस बी एन कृष्णा साहब के थ्रू कहना है। उसके बाद इन्होंने बताया और भी बहुत सारे इश्यूज़ हैं, जैसे कि मान लो किसी मैन के ऊपर एक रेप का चार्ज लगा तो उसकी फ़ोटो छप जाती है न्यूज़पेपर के ऊपर, और जब यहाँ पे साबित होता है कि वो निर्दोष है तो, तो यहाँ पर उसके बारे में किसी को कुछ नहीं बताया जाता, कोई यहाँ पे अखबार में फ़ोटो नहीं आती है, तो यहाँ पर उसकी इमेज पूरी तरह से ख़राब हो जाती है। उसके बाद देखो जो ये रेप है या फिर जो सेक्सुअल क्राइम्स हैं वो अलग-अलग प्रकार के आपको भारत के अंदर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक मोलेस्टेशन, रेप, सेक्सुअल अब्यूज़, उसके बाद मैरिटल क्राइम यानी कि शादी के बाद यहाँ पर रेप हो जाना, उसके बाद यहाँ पे फोर्स्ड मैरिज, ज़बरदस्ती यहाँ पे शादी करवा देना, ठीक है, प्रोस्टिट्यूशन के केसेस देखने को मिल जाते हैं, ऑनलाइन अब्यूज़ यानी कि विमेन को रेगुलरली यहाँ पे ट्रैप करना, ठीक है, रेप के थ्रेट्स देना, ब्लैकमेल करना, उसके बाद यहाँ पे harassment at the work place यानी कि जहाँ पे महिला काम कर रही है उसके जहाँ पे भी वो काम कर रही है, जहाँ पे भी ऑफिस वगैरह के अंदर काम कर रही है, वहाँ पे उसको हैरेसमेंट करना, सेक्सुअल हैरेसमेंट देना, ठीक है। तो ये अलग-अलग प्रकार के सेक्सुअल क्राइम्स इंडिया के अंदर देखने को मिल जाते हैं। बाकी मैंने आपको बताया कि विमेन को प्रोडक्शन देने के लिए इंडिया ने काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए, काफ़ी सारे कानून है हमारे पास, और इनिशिएटिव के अंदर सबसे पहला निर्भया फंड को बनाया गया था, then one stop centre scheme को बनाया गया, then national database and sexual offenders को बनाया गया है। तो अलग-अलग इनिशिएटिव भारत सरकार के थ्रू उठाए गए हैं। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में। तो ये क्या होता है, अभी हमने देखा कि देखो रिसेंटली हमने देखा है कहीं पर बारिश देखने को मिली है, कहीं पर कम ठंड, कहीं पर ज़्यादा ठंड, जो भी यहाँ पर क्लाइमेट के अंदर वेरिएशंस देखने को मिल रहा है वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से देखने को मिल रहा है। अब ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होते क्या हैं, ये Indian Express ने समझाया था। चलो मैं आपको डायरेक्टली बहुत ही ज़्यादा सिंपल शब्दों में बता दूंगा। यहाँ पर आप देख पाओगे ये वाला मैप, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हमारा महान भारत, ये हुआ यहाँ पर इंडिया का मैप, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया से इधर चलोगे, इधर पाकिस्तान, इधर अफगानिस्तान, ईरान, इराक, सीरिया, तुर्की, ग्रीस, इधर आपको मिलेगा मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। यहाँ पर मेडिटेरेनियन समुद्र आपको देखने को मिल जाएगा। ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, नीचे इक्वेटर है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से बाहर वाला जो रीजन आपको देखने को मिल जाता है ये वाला, ठीक है, कौन सा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से बाहर वाला। अब जो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से बाहर वाला रीजन है इसको हम लोग एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल वाला रीजन बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, ये मेडिटेरेनियन सी के अंदर एक आंधी क्रिएट होती है, स्टॉर्म, साइक्लोन बन जाता है, चक्रवात बन जाता है या आंधी बनती है। वो आंधी क्या होती है, ऐसे उड़ते हुए आती है, वेस्टर्न जेट स्ट्रीम के माध्यम से। वेस्टर्न जेट स्ट्रीम क्या होती है, यानी कि जो ऊपर हाई ऑल्टीट्यूड में जो हवा चलती है वो, तो आंधी बनी, स्टॉर्म बना और वो आंधी उड़ते हुए यहाँ पर तेज़ी से इंडिया में आती है, इस साइड में आती है। तो क्या होता है, वेस्टर्न साइड से आ रही है, वेस्टर्न साइड से आ रही है, इंडिया के अंदर डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रही है, इसी वजह से इसको हम लोग वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बोलते हैं। तो इंडिया की साइड से डायरेक्टली आई, सीरिया, इराक, ईरान होते हुए, और आने के बाद इंडिया में जैसे एंटर करती है, इंडिया के ऊपर से तो इसको निकल जाना चाहिए, बट होता क्या, यहाँ पे आपको हिमालयाज मिल जाएंगे और हिमालय से ये हवा बहुत तेज़ी से टकराती है। हिमालय से हवा ये टकराने के बाद यहाँ पे बारिश कर देती है, ठीक है। और फिर टकराने के बाद कभी-कभी ये लोअर प्रेशर नीचे की साइड में चली जाती है और यहाँ पे भी बारिश देखने को मिल जाती है। तो यही होता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। I hope आप लोग इसको अच्छे से समझ गए होंगे वे वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या होता है। और इसकी वजह से काफ़ी बड़े-बड़े विवाद देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट 2013 का उत्तराखंड फ्लड आपको याद होगा, तो इस फ्लड का जो कारण है ये भी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस था। ऐसी बहुत सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे बता चुकी हैं। क्लियर हुआ? बाकी मैंने आपको बता दिया कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या होता है, प्लस इसके कॉजेज़ क्या क्या आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था नेशनल पंचायती राज डे के बारे में। तो रिसेंटली क्या हुआ है, 24 अप्रैल 2022 को हमने 12वां नेशनल पंचायती राज डे मनाया है। तो मैंने आपको पंचायत के बारे में बताया था, ये आप देख पाओगे पीआईबी का आर्टिकल है। तो बेसिकली यहाँ पर जो फर्स्ट नेशनल पंचायती राज डे है इसको सेलिब्रेट किया गया था 2010 में, तब से रेगुलरली हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। और अभी यहाँ पर हमने जो सेलिब्रेट किया है वो 12वां वाला था। अब उसके बाद बताया गया ये जो दिन है ये हम लोग इसलिए मनाते हैं क्योंकि हमने seventy third amendment of the constitution 1992 यहाँ पे देखा था। इसके अंदर हमने देखा जो पंचायती राज है वो पूरी तरह से यहाँ पर एस्टेब्लिश होता है। देखो मैं आपको बताता हूँ, जैसे हमारा संविधान आता है फोर्स में, उसके बाद जो आर्टिकल 40 है, आर्टिकल 40 आपको डीपीएसपी का यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। Directive principles of state policy का आपको आर्टिकल 40 देखने को मिलेगा। इसके अंदर पंचायत के बारे में मेंशन्ड है, बस यहाँ पर पंचायत के बारे में चीज़ें लागू नहीं थी। तो होता क्या है, यहाँ पे सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट यानी तिहत्तरवां संशोधन किया जाता है 1992 के अंदर में, और इसके बेसिस पर आप लोग यहाँ पर देख पाओगे कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को कॉन्स्टिट्यूलाइज किया जाता है, इसको लेकर आया जाता है। अब ये पंचायती राज इंस्टीट्यूशन बन जाता है। अब मैं आपको बता दूं पंचायत का मतलब क्या होता है, ठीक है। आपने देखा होगा कि हमारी जो करंट गवर्नमेंट है उस गवर्नमेंट के अंदर आपको तीन स्टेजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। एक होती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट यानी केंद्र सरकार, दूसरी स्टेट गवर्नमेंट यानी राज्य सरकार, और तीसरी लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। अब लोकल गवर्नमेंट में ही हमारे यहाँ पे पंचायती राज आते हैं जो कि गांव के अंदर काम करते हैं, लोकल लेवल पर काम करते हैं, लोगों के पास में पावर्स हैं कि लोग अपने हिसाब से अपने डिसीजन को ले सकें। वो सब सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू हुआ था। अब एक चीज़ और ध्यान रखना, पंचायती राज के अंदर भी यहाँ पर तीन टीयर सिस्टम देखने को मिलता है, तीन स्ट्रक्चर होते हैं। जैसे कि यहाँ पर पंचायत भी आपको एक विलेज लेवल पर देखने को मिलेगा जिसको हम लोग ग्राम पंचायत बोलते हैं, और ग्राम पंचायत के अंदर में ग्राम सभा, ग्राम पंचायत और न्याय पंचायत देखने को मिलता है।
और फिर उसके बाद दूसरा जो है ब्लॉक लेवल पर देखने को मिलता है, ब्लॉक समिति या जनपद पंचायत या पंचायत समिति के नाम से जानते हैं। और तीसरा हमें डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी पंचायत देखने को मिलता है जिसको जिला परिषद के नाम से जानते हैं। तो तीनों यहाँ पर क्या है, ये लोकल गवर्नमेंट है जो विलेज, ब्लॉक और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करती हैं। क्लियर हुआ? तो आपने I hope इसके बारे में काफ़ी अच्छे से समझ लिया होगा कि पंचायती राज क्या है। वही सारी बात है कि डिटेल्स एक्सप्लेन करी गई है कि क्या क्या है, किस किस का कहाँ कहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, वही बातें यहाँ पे मेंशन की गई हैं। तो इसको आप लोग रीड भी कर सकते हो। मैंने सिंपल शब्द में बता दिया है क्योंकि ऑलरेडी इसको मैं डिटेल में कवर कर चुका हूँ। अभी मैं आपको यहाँ पर रिविजन करवा रहा हूँ, ठीक है। तो ऑलरेडी हमने काफ़ी डिटेल में इसको ऑलरेडी कवर कर रखा है, जो भी हमारे डेली बेसिस पर करंट अफेयर के वीडियोज़ अपलोड होते हैं। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था, हमारे पीएम को रिसेंटली लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिला है, इनको इस अवार्ड से नवाजा गया है। और यहाँ पे आपको याद होगा लता मंगेशकर जी जो है हमारे एक लेजेंडरी सिंगर, जो कि रिसेंटली यहाँ पर इनका निधन हो चुका था। और यहाँ पे बताया गया उन्होंने काफ़ी सारे सॉन्ग्स वगैरह लिखे हैं, बहुत सारे अवार्ड्स इनको मिले हैं, इन्हीं के नाम पर इस वाले अवार्ड को बनाया गया है। कौन सा वाला अवार्ड? लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड। तो ये अवार्ड हमारे पीएम को मिला। हमारे पीएम को दुनिया भर से और भी अवार्ड्स मिले हैं। ये लिस्ट मैंने यहाँ पे लगा दी है, इस लिस्ट को आप लोग देख सकते हो, जैसे कि बहरीन से, भूटान से, यूएस से, ठीक है, उसके बाद अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन से, यूएई से कौन कौन से अवार्ड मिले हैं, वो उस अवार्ड की लिस्ट है। आप लोगों को पीडीएफ में ये मिल जाएगी, तो पीडीएफ से देख लेना। क्लियर हुआ? फिर उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में। तो रिसेंटली हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने स्टेटमेंट दिया कि भाई यहाँ पर एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर चेंजेस करने की आवश्यकता है। तो ये आप देख पाओगे, इसके ऊपर एक आर्टिकल भी आया है। तो क्वेश्चन यह है कि सर एंटी डिफेक्शन लॉ होता क्या है? देखो एंटी डिफेक्शन लॉ बहुत सिंपल सा यहाँ पर एक हिंदी है इसकी, दल बदल विरोधी कानून। दल बदल विरोधी कानून, इसको हम लोग बोलते हैं एंटी डिफेक्शन लॉ। मतलब, मतलब यह है कि आज के टाइम पर जो एमपीज होते हैं, मतलब कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, दूसरे MLAs member of legislative assembly, यानी कि जो राज्य सरकार पर विधानसभा है उसके जो मेंबर्स हैं, यहाँ पे हमारे जो पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं वो, तो एमपीज और एमएलएस क्या करते हैं, काफ़ी बार अपनी पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं। तो ये जो एंटी डिफेक्शन लॉ है ना, ये इसी चीज़ को रोकता है। एंटी डिफेक्शन नाम से समझ में आ गया, जो ये दल बदली कर रहे हैं वो डिफेक्शन को रोकने का काम करता है एंटी डिफेक्शन लॉ, और इनको पनिशमेंट मिलता है, इनफैक्ट इनको डिस्क्वालीफाई ही कर दिया जाता है। क्लियर हुआ? अब बात करें एंटी डिफेक्शन लॉ कैसे लाया गया। जो हमारा टेंथ शेड्यूल है ये जाना जाता है एंटी डिफेक्शन एक्ट के माध्यम से। इसको लाया गया था हमारे संविधान में फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1985 के माध्यम से। तो तब यहाँ जाके हमारे पास एंटी डिफेक्शन लॉ आया, और इसके बेसिस पर हमने क्या किया कि अगर कोई इलेक्टेड मेंबर अब यहाँ पे अदला बदली करेगा या फिर एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी के अंदर जाएगा तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। ये था यहाँ पर एंटी डिफेक्शन लॉ।
इसके अंदर तीन प्रकार हैं, कोई जानबूझ के पार्टी छोड़ता है तो भी यहाँ पे उसको जो उसकी सीट है वो खो जाएगी। इंडिपेंडेंट मेंबर है, अगर वो यहाँ पे पार्टी बदलता है उसकी भी सीट चली जाएगी, या फिर कोई नॉमिनेटेड एमपी है तो उसको शुरुआत में छः महीने मिलेंगे कि भाई आप पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन वो छः महीने बाद अगर ज्वाइन करता है तो यहाँ पर एंटी डिफेक्शन लॉ में उसके अगेंस्ट में भी यहाँ पे प्रावधान आपको देखने को मिल जाएंगे। तो डिस्क्वालिफिकेशन की पावर्स यहाँ पे आ जाती हैं। स्पीकर ये सारी चीज़ों को डिसाइड करता है, जो भी हमारा स्पीकर है लेजिस्लेचर का वो इस पूरे मुद्दे को देखता है। देखो अब यहाँ पे ना एक प्रॉब्लम आती है, प्रॉब्लम ये आती है कि मान लो एक एंटी डिफेक्शन का केस गया तो स्पीकर यहाँ पे उसको कितने टाइम में देख सकता है। हो सकता है वो तुरंत ही उस मामले को सुलझा दे कि भाई यहाँ पे उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया उस मेंबर को जिसने यहाँ पे काम किया है, या फिर वो मामला खींचता रहे, दो तीन महीने हो गए वो मामला ऐसे ही चल रहा है, तो इसमें कोई यहाँ पे लॉ नहीं देखने को मिलेगा। तो यही सबसे बड़ी इसकी कमी भी है, ठीक है। तो स्पीकर का एक बहुत बड़ा रोल तो होता है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर यही निकल कर आती है। इशू यहाँ पर यही आता है कि भाई जो स्पीकर का रोल है वो बहुत कंट्रोवर्शियल है, क्योंकि कभी-कभी एंटी डिफेक्शन के जो केसेस हैं वो झट से सॉल्व हो जाते हैं और कभी-कभी छः-छः महीने लग जाते हैं, तीन-तीन साल लग जाते हैं, वो केस सॉल्व ही नहीं होता है, ठीक है, क्लियर हुआ। और ये हमने देखा। उसके बाद सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है ना कि सर जैसे यहाँ पर अदला बदली होती है, दल बदली यहाँ पर जो देखने को मिलेगा, मान लो यहाँ पर कोई एमपी है, पहले क्या होता था नाइनटीन सिक्सटीज़ के आसपास ये बहुत हुआ करता था, ये एम पीज एम एल ए बहुत खूब चेंज हुआ करते थे, पार्टी से इधर उधर पार्टियां बदल ली करते थे, ठीक है। और तभी से ये टर्म वायरल हुई थी जिसको हम लोग नाम से जानते हैं आया राम गया राम, ठीक है, तभी से ये चर्चा में आया है। तो वहाँ पे उस समय क्या हुआ करता था भाई, आपस में चेंज कर रहे थे, तो इससे क्या होता है, सरकार यहाँ पे भाई स्टेबल ही नहीं है। एक तरफ सरकार ये हो गई, फिर वहाँ से बदल दिया दूसरी पार्टी में, दूसरी तरफ सरकार हो गई, जहाँ पे एमपीज हो गए यहाँ पे एमपी ज़्यादा हो गए तो यहाँ पे सरकार बैठ गई, ठीक है, फिर उधर यहाँ पे सरकार हो गई, तो सरकार कोई स्टेबल सी सरकार नहीं बैठ पा रही थी। तो ये एक सबसे बड़ा इशू यहाँ पर इसको देखने को मिल जाता है एंटी डिफेक्शन लॉ को लेकर। क्लियर हुआ। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था वर्टिकल फार्मिंग को लेकर। तो देखो आज के टाइम पर जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, इंडस्ट्रीज लगातार बढ़ रही हैं, हमारे पास ज़मीन कम बची है, पॉपुलेशन लगातार बढ़ रही है, तो उसके लिए एक वर्टिकल फार्मिंग बहुत अच्छा सोल्यूशन है। वर्टिकल फार्मिंग से हम तबाही मचा सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है ये। Indian Express का ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा, डिटेल से समझाया है। वर्टिकल फार्मिंग का जो कॉन्सेप्ट है ये 1915 में लाया गया था गिलबर्ट एलिस बेली साहब के थ्रू, जिनका पिक्चर आप लोग बराबर में देख रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें मेंशन करी हैं, काफ़ी सारी किताबें लिखी हैं वर्टिकल फार्मिंग के ऊपर। अब ये उस समय तो मुद्दा ये देख के चले गए कि वर्टिकल फार्मिंग क्या होती है, लेकिन इसको कोई इंप्लीमेंट करने वाला नहीं था। तो इसी का मॉडर्न कॉन्सेप्ट पहली बार 1999 में प्रोफेसर डिक्सन डेस्पोमेर लेकर आते हैं। इन्होंने समझाया कि वर्टिकल फार्मिंग क्या होता है। देखो पहले मैं आपको दो टर्म सिखाता हूं, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल का मतलब क्या है, यहाँ पर इस प्रकार से ज़मीन के ऊपर खेतीबाड़ी करना। वर्टिकल मतलब एक के ऊपर एक, है ना, तो मतलब आप कहोगे एक के ऊपर एक, हाँ ऐसे ही करेंगे, लेकिन तरीका इसके अंदर कुछ अलग है। तो हॉरिजॉन्टल मतलब समझ गए, जब खेत के ऊपर हमने फार्मिंग कर दी, वर्टिकल के अंदर एक के ऊपर एक यहाँ पर हमने फार्मिंग करी है। एक के ऊपर एक का मतलब यह है कि कुछ इस प्रकार से आपको ये दिखेगा, नीचे हमने यहाँ पर अपना पूरा सिस्टम बना रखा है, यहाँ पे खेती चल रही है, यहाँ पे फसल उग रही है, यहाँ पे फसल उग रही है, एक के ऊपर एक हो रहा है।
इसी को हम लोग वर्टिकल सिस्टम बोलते हैं। तो इसमें ज़्यादा ज़मीन की आवश्यकता नहीं है, ऊपर आप बिल्डिंग बनाते रहो, बनाते रहो, बनाते रहो और ऊपर फार्मिंग करते हुए चले जाओ, है ना। इसी को बोलते हैं हम लोग वर्टिकल फार्मिंग। तो एक अच्छा सोल्यूशन ये देखने को मिलता है। क्वेश्चन यह है कि वर्टिकल फार्मिंग के भी आपको अलग-अलग प्रकार देखने को मिलते हैं। जैसे इसमें आता है हाइड्रोपोनिक, दूसरा आता है एरोपोनिक और तीसरा आता है एक्वापोनिक, ठीक है। अब मैं आपको बताऊं सबसे पहले हाइड्रोपोनिक। हाइड्रोपोनिक के अंदर बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आप देख पाओगे, एक सेकंड मैंने एक पिक्चर लगा रखा था, इसी पिक्चर में समझते हैं। देखो हाइड्रोपोनिक के अंदर क्या होता है, मान लो ये टब है एक, ठीक है, इसके अंदर यहाँ पे हमने जो सोल्यूशन डाला है वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट सोल्यूशन है, उसके अंदर बहुत सारे पोषण देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोगों को, जो पेड़ है हमारा, जो भी हमें प्लांट को लगाना है वो प्लांट हम लगा देंगे, उसकी जड़ें उस सोल्यूशन के अंदर डाल देंगे, प्लांट हमारा ऊपर रहेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर हुआ है, ये नीचे पाइप जा रहा है ना, इसके अंदर एक सोल्यूशन है बहुत अच्छा, तो प्लांट की जड़ें इसके अंदर डुबो दी हमने, ये प्लांट ग्रो करता रहेगा। इसी को हम लोग बोलते हैं हाइड्रोपोनिक। भाई यहाँ पे 70% कम पानी की जरूरत पड़ती है। हाइड्रोपोनिक के बाद दूसरा आता है एरोपोनिक। एरोपोनिक के अंदर क्या होता है, ये जो जड़ें हैं पेड़ की उसको हम हवा में लटका देते हैं। तो आप कहोगे पानी जब मिलेगा नहीं तो कैसे ग्रो करेंगे, पानी मिलेगा, पानी क्या करेंगे हम नीचे सिर्फ छींटे छींटे मारेंगे। इस पानी के अंदर काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स आपको ऐड देखने को मिलेंगे, तो काफ़ी सारी छींटे मारी जाती हैं जड़ों के ऊपर में, जिसके बेसिस पर ये प्लांट ग्रोथ होता हुआ चला जाएगा, तो इसको बोलते हैं एरोपोनिक। तीसरा आता है एक्वापोनिक। एक्वापोनिक एक अलग से कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आप देख पाओगे एक ये जार रखा हुआ है, इसके अंदर मछलियाँ हैं, इसमें मछलियाँ यहाँ पर आ, जो है टॉयलेट वगैरह कर रही हैं। इससे क्या हो रहा है, ये जो पानी है इसके न्यूट्रिएंट लेवल बढ़ रहे हैं, ये खाद बन रहा है और वो पानी हम लोग यहाँ पर डालेंगे, ये टॉयलेट वाला जो भी पानी होगा, गंदा पानी होगा, इसको डालेंगे, ये खाद की तरह काम करेगा और फिर उसके बाद यहाँ पे जो पानी बचेगा वो वापस इसके अंदर डाल दिया जाएगा। इससे हमारे प्लांट ग्रो होंगे, तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्वापोनिक। क्लियर हुआ? I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ चुका है। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था मिलिट्री स्पेंडिंग ऑफ कंट्रीज़ के बारे में। तो एक लेटेस्ट डेटा पब्लिश किया गया है सिप्री के थ्रू, मतलब Stockholm International Peace Research Institute के थ्रू। इन्होंने बताया भाई दुनिया भर में हथियारों के ऊपर बहुत पैसा खर्च किया जा रहा है। इनफैक्ट 2021 के अंदर 2.1 ट्रिलियन डॉलर्स तक पैसा खर्चा गया है अलग-अलग देशों के थ्रू। अब यहाँ पे हम लोग बात करें तो टॉप तीन देश कौन-कौन से हैं, तो पहला यूनाइटेड स्टेट्स, अमेरिका ने 38% यहाँ पर पैसा खर्चा है अपनी सेना के ऊपर 2021 में। उसके बाद दूसरे नंबर पर चाइना है, चाइना ने 14% खर्चा है। और तीसरे नंबर पर आपको देखने को मिलेगा हमारा महान भारत इंडिया। इंडिया ने 3.6% यहाँ पर अपना जो पैसा है वो खर्चा है सेना के ऊपर में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। सिप्री ने ये सारी बातें बताई हैं। सिप्री क्या है, तो सिप्री एक इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट है जो कि स्वीडन के अंदर देखने को मिलता है। स्वीडन कहाँ पर है, तो स्वीडन की लोकेशन ये आपको देखने को मिल जाएगी। स्वीडन में ही यहाँ पर स्टॉकहोम है, ठीक है। यही यहाँ पर रिपोर्ट को तैयार कर, करी जाती है। स्वीडन के बराबर इधर नॉर्वे है, इधर फिनलैंड है, ये भी ध्यान रखना।
बाकी मैंने आपको बता दिया दुनिया में टॉप स्पेंडर कौन है, तो टॉप स्पेंडर के अंदर पांच टॉप स्पेंडर की बात करें तो यूएस, चाइना, इंडिया, यूके और रशिया, ये टॉप स्पेंडर आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी रशिया ने भी अपना जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है उसको बढ़ा दिया है, 2.9% से बढ़ता हुआ नजर आया है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। नाटो के काफ़ी सारे मेंबर्स ने अपने एक्सपेंडिचर को बढ़ाया और भारत ने भी यहाँ पर एक्सपेंडिचर को काफ़ी बढ़ा दिया है, ये आपको ध्यान रखना है। भारत ने भी काफ़ी पैसा खर्च किया है, इसी वजह से तीसरे नंबर पर रहा है, क्योंकि हम लोग काफ़ी सारे डिस्प्यूट से जूझ रहे हैं। इनफैक्ट हमारे पड़ोसी जो देश है, चाइना है, पाकिस्तान है, हमारे सर पे बैठा हुआ हमारे लिए सबसे बड़ा खतरा यही है। इसी वजह से हम लोग अपनी आर्मी को मजबूत कर रहे हैं, अपनी आर्म्ड फोर्सेस को मजबूत कर रहे हैं, इसलिए हथियारों की ज़रूरत पड़ती है और इसी वजह से हम लोगों ने ज़्यादा पैसा खर्चा है as compare to the previous year. उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था जेनेटिकली मॉडिफाइड मॉस्क्यूटोज़ के बारे में। तो देखो यूएस ने यहाँ पर एक ओपन एयर स्टडी को कंडक्ट किया है और बताया कि भाई हम लोग मच्छरों को मार सकते हैं, खासकर फीमेल मच्छर, जो महिला मच्छर है। जो फीमेल मच्छर है यही सारी बीमारियों को फैलाती है और फीमेल मच्छर की प्रजाति खत्म की जा सकती है। और वो कैसे करी जा सकती है? जेनेटिकली मॉडिफिकेशन से। वो जेनेटिकली मॉडिफिकेशन क्या होता है इसको हम समझेंगे। पहले आपको बता दूं, डाउन टू अर्थ ने इसको कवर किया था। और मैं आपको ये भी बता दूं, जैसे एडेस एजिप्टी हो गया, एनोफिलिस, ये जो फीमेल मॉस्क्यूटो है इनकी वजह से काफ़ी सारी बीमारियां फैलती हैं। Chikungunya, dengue, lymphatic filariasis, Rift Valley fever, ठीक है, येलो फीवर, ये सारी बीमारियां इन्हीं सारी जो लेडी किलर है उसकी वजह से फैलती है, यानी कि जो लेडी मच्छर है उसकी वजह से। तो अब यूएस ने एक नया कॉन्सेप्ट लाया। यूएस ने बोला कि हम यहाँ पे एक नया मच्छर डाल देंगे इनकी आ, मतलब इनकी भीड़ के अंदर, और इससे यहाँ पर फीमेल वाले मच्छर खत्म हो जाएगा। अब आपको ध्यान रखना है, जो ये बड़ा वाला मच्छर दिख रहा है, ठीक है, ये वाइल्ड फीमेल मॉस्क्यूटो यानी कि फीमेल वाला है, और जो छोटा वाला डार्क कलर का, रेड कलर का है, ये मेल मॉस्क्यूटो है, और जो इधर ब्लू कलर का आपको दिख रहा है ये जेनेटिकली मॉडिफाइड है। इसके जो जीन है, जीन मतलब कि जैसे आरएनए डीएनए होता है, इसके अंदर हमने मॉडिफिकेशन कर दिया, बदलाव कर दिए, ठीक है। तो इस मच्छर को इनकी भीड़ में उतार दिया जाएगा। अब जब भीड़ में उतारेंगे तो क्या होगा, फीमेल के साथ ये जो मच्छर है ये एक तरीके से फिजिकली कॉन्टेक्शन बनाएगा, और इससे यहाँ पर क्या होगा, इससे एक नया मच्छर जन्म लेगा, लेकिन वो जो मच्छर जन्म लेगा वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मेल लेगा, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मेल मच्छर जन्म लेगा, फीमेल नहीं लेगा। उसके बाद यहाँ पर अगर ये जो फीमेल मच्छर है ये अपनी ही प्रजाति वाले किसी मेल के साथ में फिजिकली कॉन्टैक्शन बनाती है, तो इसके बाद भी अगर मान लो कोई महिला यानी कि जो फीमेल मच्छर है वो यहाँ पर जन्म लेती है, तो फीमेल मच्छर ज़्यादा टाइम तक जिंदा नहीं रहेगी, जल्दी मर जाएगी। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि मेल ही मेल मच्छर बचेंगे, फीमेल मच्छर को हम लोग ख़त्म कर चुके होंगे। ये यहाँ पे मेंशन किया गया, इससे बीमारियाँ यहाँ पे रोक सकती हैं। क्लियर हुआ, ये मैंने आपको बता दिया। बाकी मच्छरों से होने वाली काफ़ी सारी बीमारियां हैं, जैसे जीका वायरस होता है, तो जीका वायरस भी मच्छरों से होता है। ये सबसे पहली बार युगांडा में पाया गया था। जीका वायरस को लेकर एक क्वेश्चन पूछा था यूपीएससी ने 2017 में। इस क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज करो, इसको अटेम्प्ट करो। उसके बाद यहाँ पर डेंगू है, डेंगू भी यहाँ पर जो एडिस एजिप्टी है उस मच्छर से होता है। चिकनगुनिया भी यहाँ पर एडिस एजिप्टी मच्छर से होता है। उसके बाद रिसेंटली वर्ल्ड मलेरिया डे को यहाँ पे मनाया गया था, मनाया नहीं, ऑब्जर्व किया गया था।
तो 25 अप्रैल 2022 में हमने वर्ल्ड मलेरिया डे को ऑब्जर्व किया। यहाँ पे मलेरिया आज के टाइम पर एक लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ है, मतलब कि जानलेवा बीमारी आपको ये देखने को मिल जाती है जो कि मच्छरों से फैलती है। इनफैक्ट यहाँ पर एक मच्छर है एनोफिलिस मॉस्क्यूटो, वही महिला मच्छर, ठीक है, ये भी यहाँ पे मलेरिया को फैलाती है। तो यहाँ पे इस मलेरिया को आज के टाइम पर हम लोग देख पाते हैं काफ़ी हद तक खतरनाक है। इनफैक्ट इन मच्छर के थ्रू कुछ पैरासाइट यहाँ पर स्प्रेड किए जाते हैं, मतलब ये मच्छर अगर काट ले तो बॉडी के अंदर पैरासाइट घूमने लगेगा। वो पांच पैरासाइट आपको देखने को मिलता है, पांच में से दो पॉपुलर पैरासाइट देखने को मिलते हैं, एक है प्लास्मोडियम फैल्कीपैरम और दूसरा है प्लास्मोडियम वाइवैक्स करके। ये सबसे खतरनाक है। खास बात तो यह है कि हम लोग इस मलेरिया को ठीक कर सकते हैं, ये क्योरेबल है। बाकी मैं आपको बता दूं तो ये हमने देखा मलेरिया को लेकर एक वैक्सीन भी काफ़ी चर्चा में रहती है, वो है मॉस्क्यूरिक्स। तो दुनिया की पहली मलेरिया वैक्सीन है जिसका नाम है मॉस्क्यूरिक्स, ध्यान रखना। क्लियर हुआ। इस मॉस्क्यूरिक्स को डेवलप किया गया था जीएसके कंपनी के थ्रू, ग्लास, ग्लैक्सो स्मिथ क्लेन के थ्रू, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया है। बाकी इंडिया के अंदर बात करें तो इंडिया के अंदर बहुत सारे मलेरिया के केसेस आप लोगों को देखने को मिलेंगे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पे बताया है कि इंडिया के अंदर बहुत सारे केसेस थे जो कि अभी डिक्लाइन होना चालू हो चुके हैं, ठीक है। 2019 में काफ़ी कम केसेस निकल कर आए, ये भी हमने देखा। फिर रिसेंटली यहाँ पे क्या हुआ, जो यूके के पीएम थे बोरिस जॉनसन, ये इंडिया के विजिट पर आए और ये ये जो पिक्चर है काफ़ी पॉपुलर हुआ। तो विजिट पर आए, काफ़ी डिस्कशन किया गया। डिस्कशन के अंदर यहाँ पर सबसे पहला डिस्कशन इन दोनों ने मिलकर किया है कि भाई जो यूक्रेन क्राइसिस है, यूक्रेन क्राइसिस में भारत कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली रशिया को सपोर्ट कर रहा है। तो यहाँ पे यूके के जो पीएम है बोरिस जॉनसन, इन्होंने बोला कि भाई यहाँ पर रशिया और इंडिया की दोनों की पुरानी दोस्ती है, इसको रिस्पेक्ट करनी चाहिए सभी लोगों को, तो इंडिया सही कर रहा है जो भी कर रहा है। बाकी यहाँ पर चाइना का एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। इनफैक्ट ये जो इंडो पैसिफिक रीजन है, इधर इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन, इसमें यहाँ पर चाइना का अग्रेशन देखने को मिलता है। इस अग्रेशन को रोकने के लिए यूके हमारे साथ काम करेगा इस पूरे पोर्शन के अंदर में। साथ ही साथ यहाँ पर जो ये साउथ चाइना सी है, चाइना के पास में देखने को मिलती है, इस साउथ चाइना सी के अंदर यहाँ पे इंडिया और यूके साथ मिलकर काम करेंगे, चाइना के अग्रेशन को टैकल करेंगे। फिर उसके बाद बताया गया यूके और इंडिया के बीच में यहाँ पर इस साल, साल 2022 के एंड तक हम लोग देख पाएंगे एक India UK free trade agreement भी हो जाएगा। उस फ्री ट्रेड अग्रीमेंट के माध्यम से दोनों कंट्रीज़ क्या करेंगी, आपस में व्यापार करेंगी और जो एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ चार्जेस वगैरह लगाए जाते हैं वो कुछ भी नहीं लगाया जाएगा। उसके बाद अगले आर्टिकल में हमने डिस्कस किया था Perseverance rover captures eclipse on Mars, मतलब कि जो हमारा मंगल ग्रह है उस मंगल ग्रह पर एक सूर्य ग्रहण लगता हुआ नजर आया है, ऐसा नासा ने बताया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। इनफैक्ट यहाँ पे जो आपने ये पिक्चर देखा है ना, ये बिल्कुल नासा ने पिक्चर लॉन्च किया है। ये यहाँ पे मंगल ग्रह हो गया, मंगल ग्रह नहीं, मंगल ग्रह का एक चांद है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे इस प्रकार से ये जो है बीच में यहाँ पे एक तरीके से आपको ग्रहण देखने को मिल जाएगा। तो मैंने आपको बताया था ये ग्रहण यानी सोलर एक्लिप्स क्या होता है, मैंने आपको डिटेल से बताया था, ठीक है। काफ़ी सारे आर्टिकल इसके ऊपर कवर करे गए थे। तो पहले मैं आपको सोलर एक्लिप्स के बारे में बता देता हूँ। सोलर एक्लिप्स क्या है, तो एक तरफ सूरज है और दूसरी तरफ पृथ्वी। तो सूरज पृथ्वी के बीच में अगर यहाँ पर चंद्रमा आ जाए तो क्या होगा, जो सूरज की रोशनी है वो पृथ्वी तक नहीं पहुँच पाती, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यानी कि सूर्य ग्रहण लग चुका है। तो यही बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो सोलर एक्लिप्स कहलाता है। सोलर एक्लिप्स तीन प्रकार के होते हैं, वो तीनों प्रकार मैं आपको दिखा देता हूँ। एक होता है पार्शियल एक्लिप्स, जब यहाँ पर जो चंद्रमा है वो सूर्य के आधे हिस्से को ढक देता है, ठीक है, तो यहाँ पर पार्शियल एक्लिप्स। एक होता है एनुलर एक्लिप्स, जब चंद्रमा पूरी तरह से यहाँ पर सूर्य को ढक देता है और बीच में यहाँ पर लास्ट में एक छोटे से रिंग बन जाती है, इसको हम लोग रिंग ऑफ फायर भी बोलते हैं। और एक तो है टोटल एक्लिप्स, जब पूरी तरह से यहाँ पर सूरज ढक जाता है चंद्रमा के थ्रू। तो ये सारे एक्लिप्स होते हैं, ये यहाँ पर सूर्य ग्रहण देखने को मिलेगा। बाकी मैंने आपको बताया ये सारी जो चीज़ें रिकॉर्ड करी गई हैं मंगल ग्रह पर, ये परसिवेरेंस रोवर के थ्रू रिकॉर्ड करी गई हैं। मतलब कि मंगल ग्रह पर नासा ने इस वाले परसिवेरेंस को भेज रखा है। इनफैक्ट मैं आप लोगों को बता दूं, ये नासा का मार्च 2020 का मिशन है, जिसको 30 जुलाई 2020 में लॉन्च किया गया था। 18 फरवरी 2021 में ये मिशन वहाँ पे लैंड हुआ था। तो ये आप देख पाओगे इस प्रकार से ये यहाँ पे रोवर है। यहाँ पे इसी के साथ साथ एक कोएक्सियल हेलीकॉप्टर भी छोड़ा गया है। ये जो हेलीकॉप्टर आप लोग उड़ता हुआ यहाँ पे देख पा रहे हो, जो कि मार्स के ऊपर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन कैप्चर कर करके हमें दे रहा है। नाउ ये जो मिशन है इतने लंबे समय से कैसे काम कर रहा है, तो इसके पावर सोर्स के पीछे का रीज़न है M M R T G, मतलब कि multi mission radio isotope thermo electric generator, जो कि क्या करता है, हीट को जनरेट कर देता है, कन्वर्ट कर देता है रेडियो एक्टिविटी, सॉरी ये क्या करता है, हीट को यहाँ पर कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिसिटी में। अब यहाँ पर ये जो, जो भी सारी पावर ली जाती है वो प्लूटोनियम डाइऑक्साइड से ली जाती है। प्लूटोनियम क्या है, तो प्लूटोनियम यहाँ पर नेचुरली पाया जाने वाला एक एलिमेंट है। इसका सिंबल पी यू है, एटॉमिक नंबर 94 और एटॉमिक मास यहाँ पर इसका 244 देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो अभी नासा ने इस मिशन को भेजा है, जिसने यहाँ पे चंद्र ग्रहण को रिकॉर्ड किया, तो इसने ये भी बताया कि भाई यहाँ पे हम लोग और भी सर्च करेंगे कि भाई नासा जो मार्स है वो रेड प्लेनेट क्यों है, बहुत सारे सैंपल्स वगैरह वहाँ पे कलेक्ट किए जाएंगे। बाकी मैंने आपको बताया यहाँ पर जो ये सोलर सिस्टम है, इसमें आप देख पाओगे इधर यहाँ पे हो गया, ये आपको मार्स, अर्थ के बाद में मार्स देखने को मिलता है, मार्स के बाद में जुपिटर देखने को मिलता है, ठीक है। मार्स के रिगार्डिंग कुछ फैक्ट्स मैंने आपको बता रखे हैं कि भाई अर्थ के आ, मतलब अर्थ के साइज से कंपेयर करें तो आधा है मार्स, और उसके साथ साथ आप देख पाओगे काफ़ी सिमिलैरिटीज़ है दोनों के बीच में। जो मार्स है वो यहाँ पर 24.6 घंटे के अंदर अंदर यहाँ पर एक चक्कर मारता है सन का, और अर्थ जो है 23.9 घंटे में यहाँ पर एक चक्कर मारता है, तो इसमें सिमिलैरिटी नज़र आती है। उसके बाद काफ़ी सारी और भी सिमिलैरिटी हैं। प्लस मार्स के ऊपर जो एटमॉस्फेयर है वो थोड़ा हल्का सा देखने को मिलेगा, carbon dioxide, nitrogen, argon gases पाई जाती हैं। और मार्स के ऊपर दो चंद्रमा देखने को मिलेंगे, फोबोस और डेमोस के नाम से, तो ध्यान रखना। बाकी मार्स के ऊपर एक सबसे बड़ा, हमारे पूरे सोलर सिस्टम का एक सबसे बड़ा ज्वालामुखी, एक सबसे बड़ा वॉल्केनो देखने को मिलेगा, जिसको ओलंपस मोन बोलते हैं। इनफैक्ट बोला जाता है कि माउंट एवरेस्ट से तीन गुना ज़्यादा बड़ा यहाँ पर ये पूरा ज्वालामुखी है ओलंपस मोन, तो ध्यान रखना इसके बारे में। बाकी मार्स मिशन में बात करें तो इंडिया ने आपको याद होगा मंगल, मंगलयान जो है मिशन को भेजा है, हमारा एक मार्स मिशन है इंडिया का, यूएई का होप मार्स मिशन है और चाइना का तियानवन वन है। तो अलग-अलग यहाँ पर मिशन भेजे गए मार्स के ऊपर ताकि हम लोग रिसर्च कर सकें। स्पेसिफिकली भारत की बात करें तो इंडिया का मार्स ऑर्बिटर मिशन और मंगलयान भेजा गया था 2013 के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में ध्यान रखना और हम लोगों ने यहाँ पर फोकस कर रहे हैं मार्स के ऊपर प्रॉपरली। उसके बाद अगले आर्टिकल में डिस्कस किया गया था सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में। तो यहाँ पर रिसेंटली क्या हुआ है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने यहाँ पर एक एनुअल रिपोर्ट जारी करी है, उसमें बताया जो भाई ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, इससे इतनी घबराने की ज़रूरत क्यों है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एक इम्प्रूवमेंट कानून आपको देखने को मिलेगा और इसमें किसी भी भारतीय की सिटीजनशिप कहीं से कहीं तक नहीं जाएगी, क्योंकि प्रोटेस्ट काफ़ी ज़्यादा हो रहा है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लेकर। आपको पता होगा 2019 के अंदर इस एक्ट को लाया गया था 12 दिसंबर 2019 में, जिसके बाद काफ़ी बवाल मचा था हमारे देश में। इस एक्ट के अंदर क्या बोला गया कि जो भी व्यक्ति, जो भी हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी और क्रिश्चियन कम्युनिटी अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से अगर निकल कर आए हैं ये लोग, ठीक है, और यहाँ पर आप कह सकते हो ये इंडिया के अंदर में है, तो क्या होगा, इनको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इनको सिटीजनशिप दे देंगे, लेकिन इसके अंदर मुस्लिम्स को ऐड नहीं किया गया है। इसी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी चर्चा में आया सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि इतने यहाँ पर Hindu, Sikh, Buddhist, Parsi, Jain, Christian communities को अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से जो भी आया है, ठीक है, उनको हम लोग सिटीजनशिप देने के बारे में चर्चा करते हैं इस वाले एक्ट के अंदर में। बाकी यहाँ पे इसी चक्कर में काफ़ी सारे इश्यूज़ बताए गए कि भाई यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अंदर काफ़ी दिक्कत है। सबसे पहली दिक्कत यह है कि मुस्लिम्स को एक्सक्लूड कर दिया गया है इसके अंदर में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दूसरी दिक्कत बताई गई, असम यहाँ पे बात करता है कि हम इलीगल माइग्रेंट्स को निकाल के बाहर भेजेंगे और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बात करता है कि हम लोग माइग्रेंट्स को सिटीजनशिप देंगे, तो दूसरी दिक्कत यह है। प्लस उसके बाद आर्टिकल जो 14 है हमारा राइट टू लाइफ का, राइट टू इक्वालिटी का, वो यहाँ पर वॉयलेट होता हुआ नजर आता है, ठीक है। यहाँ पे पूरी इक्वालिटी नहीं नजर आ रही है, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है। उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे और इश्यूज़ बताए गए, इश्यूज़ बताए गए कि भाई सारे जो रेफ्यूजीज़ हैं उनको कवर यहाँ पे नहीं किया गया है, जो तमिल्स हैं श्रीलंका के, ठीक है, उनको कवर नहीं किया गया है। उसके बाद यहाँ पे जो रोहिंग्या है म्यांमार से, इनको कवर नहीं किया गया इस एक्ट के अंदर में, तो आधे को कवर किया गया, आधे को नहीं कवर किया गया, ये यहाँ पर एक दिक्कत देखने को मिल जाएगी। फिर एक इशूज़ ये भी यहाँ पे बताया जाता है कि भाई इसके चक्कर में क्या होगा, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान के साथ में रिलेशंस हमारे काफ़ी ख़राब हो जाएंगे। अब इस चीज़ को देखते हुए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने क्लैरिफिकेशन दिया। क्लैरिफिकेशन के अंदर इन्होंने बोला कि भाई जो ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है ये यहाँ पर इंडियन सिटीजन्स के ऊपर अप्लाई नहीं होगा, ये जो बाहर से व्यक्ति आए उनके ऊपर अप्लाई हो रहा है। और ख़ास बात तो यहाँ पर यह है कि भाई देखो, किसी की भी इंडियन सिटीजनशिप छीनी नहीं जा रही है। जो आज के टाइम पर एक लीगल प्रोसेस है भारत की नागरिकता लेने का, वो कहाँ पे लिखा हुआ है, सिटीजनशिप एक्ट 1955 के अंदर। जो भी लीगल तरीका है आप उसके बेसिस पर अगर आप एलिजिबल हो पाते हो तो आओ सिटीजनशिप लो, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर, आपकी सिटीजनशिप कहीं से कहीं तक नहीं छीनी जा रही, आप एलिजिबल हो तो ले सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने क्लैरिफाई किया।
उसके साथ साथ 2015 में यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछा था कि जो प्रोविजंस हैं हमारे पाँचवें शेड्यूल और छठे शेड्यूल के अंदर हमारे संविधान के अंदर, वो बेसिकली यहाँ पर किस चीज़ को लेकर बनाए गए हैं। तो इसको लेकर यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिए गए हैं। इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन ए देखने को मिलेगा। शेड्यूल ट्राइब्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पर इन प्रोविजंस को हम लोग लेकर आए थे। क्लियर हुआ? तो ये थे हमारे कुछ आर्टिकल्स। और फिर उसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। नाउ मैं आप लोगों को बता दूं, यही कुछ आर्टिकल थे। वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबा हो चुका है, लगभग हमने काफ़ी सारा रिवीजन कर चुका है। आपके पाँच से छः आर्टिकल स्किप हो रहे होंगे, वो रह जा रहे हैं क्योंकि जो कि हमने सैटरडे में डिस्कस किए थे, ठीक है। तो उन आर्टिकल को अभी रोक दिया गया है, वो हम लोग मंडे वाले रिवीजन के साथ कवर करेंगे क्योंकि हम लोग डेली बेसिस पर ही रिवीजन करते हैं, तो हम लोग उसमें कवर कर लेंगे, तो उसके लिए परेशान ना होना। तो आपके सैटरडे वाले कुछ आर्टिकल ले गए, उनका रिविजन भी करवा दिया जाएगा क्योंकि वो कल ही पढ़ाए हैं, तो वो भी आपको मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पे पूरे सप्ताह का जो भी यहाँ पे रिविजन था वो आपको मिल चुका है। ओके नाउ गाइज, यहाँ पर आप लोग कर सकते हो वीडियो को सपोर्ट। प्लीज़ आप लोग यहाँ पे वीडियो को लाइक करके आप अपना सपोर्ट दिखाया करो। इसी के साथ हम लोग करते हैं अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।